पिछले वीडियो में हमने पासवर्ड कीज को कैसे स्टोर किया जाए इस बारे में बात की। आज हम पर्सनल अकाउंट और ईमेल के पासवर्ड की सुरक्षित स्टोरेज पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले एक मुश्किल पासवर्ड बनाने के लिए किसी खास सर्विस का इस्तेमाल करें। जालसाज मेल बॉक्स को हैक करने के लिए आसान एल्गोरिदम का इस्तेमाल करते हैं। हम सलाह देते हैं कि आप ऑटोमेटिक पासवर्ड जनरेशन सर्विस का इस्तेमाल करें। दूसरा, प्रचलित नामों और तारीखों का इस्तेमाल न करें। जालसाज ऐसे पासवर्ड का आसानी से पता लगा लेते हैं। पासवर्ड बनाने में आपकी मदद करने के लिए यहाँ कुछ लाइफ हैक्स दिए गए हैं। अपने पासवर्ड में ऐसे पेशेवर शब्दों का इस्तेमाल करें जिनके बारे में आम लोगों को बहुत कम पता है और उन्हें मुश्किल बनाने की कोशिश करें। साधारण शब्दों को एक मुश्किल पासवर्ड में बदला जा सकता है। बहुत पुरानी यादगार तारीखों का इस्तेमाल करें, जैसे कि किसी पालतू जानवर के साथ आपकी पहली मुलाकात की तारीख। पासवर्ड कैसे सेव करें? एक बार जब आप अपने सबसे खास अकाउंट के लिए अच्छे और मुश्किल पासवर्ड बना लेते हैं तो आपको उन्हें स्टोर करना होगा। पासवर्ड को कई जगहों पर स्टोर किया जाना चाहिए। अगर आप अपना पासवर्ड इंटरनेट से जुड़े किसी मीडियम पर स्टोर करते हैं तो हैकर्स इसका फायदा उठा सकते हैं। ऐसे में विशेष स्टोरेज एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करके पासवर्ड को स्टोर करना बेहतर होता है। वे एक तिजोरी की तरह काम करते हैं। सभी पासवर्ड जानने के लिए तिजोरी तक पहुंचने के लिए यूजर को मास्टर पासवर्ड दर्ज करना होगा। हम इन 5 सर्विस में से किसी एक को चुनने की सलाह देते हैं। LastPass, Dashlane, Zoho Vault, Sticky Password, KeePass.